इस कहानी की शुरुआत में हमें बताये जाता है कि आसे हजारों सालों पहले जब दर्थी और स्वर्ग को अलग किया गया था तब दुनिया का सबसे पहला और पाउरफुल डीनम प्रीमोडियम पेदा हो गया था जो तीनों लोगों पर राच करना चाहता था इसलिए उसने स सभी लोगों पर अटेक करना शुरू कर दिया देवताओं के सेनिकों ने उसे रोगने की बहुत कोशिश की लेकिन उसका सामना कोई नहीं कर पाया तो बुद्धा ने अपने एक शिश्य गोल्डन शिकाड़ा को प्रीमोडियम को रोगने के लिए बेजा क्योंकि उसके पा कहानी सेंडी बाजी को सुना रहा होता है लेकिन बाजी को इस कहानी पर यकिन नहीं होता तो सेंडी उसे कहता है कि एक कहानी सची है क्योंकि प्रीमोडियम ने जहां भी पेर रखा था वहां का सारा जीवन नश्ट हो गया था और प्रीमोडियम किसी भी चीज को दानों में बदल सकता है फिरो दोनों अपने माश्टर टेंग के पास जाते हैं क्योंकि उन्हें लेकर एक पशिम की तिर्थी आत्रा पर जाने वाले थे तभी वहाँ टेंग का सबसे अच्छा शिश्य सन वुकॉंग भी आ जाता है जिसे हम मंकी के नाम से जानते हैं जो सभी डीमन का र क्योंकि अभी उनके माश्टर जेन युवां किसी काम से बाहर गए थे वो दोनों लड़के माश्टर टेंग को सर्गे सिल के पास लेकर जाते हैं जहां माश्टर ध्यान करने लगते हैं वही मंकी और उसके दो स्टेंपल में घूम रहे होते हैं और वहाँ की चीजों का मज अच्छा काने लगते हैं तो देखते हैं क्यों किसी सिग्रेट जगह में जा रहे हैं यह देखकर मंकी किंग और बाजी अपना रूप बदल कर अंदर गुश जाते हैं जहां वह देखते हैं कि वहां एक बहुत ही बड़ा वाइट कलर का जदू पेड़ होता है जिस पर बह मंकी किंग अपनी इस्टिक से एक फल को तोड़ लेता है लेकिन फल जमीन पर नीचे जाकर गिर जाता है बाजी उस फल को पकड़ने जाता है लेकिन तबी फल जमीन में कहीं गायब हो जाता है बाजी उस फल को डूडने ही काफी कोशिश करता है लेकिन उसे कुछ नहीं मि बल्कि ये सभी जादूई फल हैं जो जमिन पर लगते ही गाहे वो जाते हैं क्योंकि ये फ्रूट्स 10,000 सालों में सिफ एक बार उखते हैं और अगर तुम इन फल को खा लो तो तुम 47,000 सालों तक जीवित रह सकते हो ये सुनते हैं मंकी किंग उस फल को खाने के लिए बहुत बाते सुन लेते हैं जिससे उनने उन पर शक होता है इसलिए उस जादूई पेड़ के पास जाकर वहां आपने फूर्ट्स चेक करने लगते हैं तो देखते हैं कि वहां चार फूर्ट्स कम होते हैं इससे उनने बहुत गुसा आता है और वह मंकी किंग और उसके दोस्तों पर चोरी का इलजाम लगा देते हैं तभी मास्टर टेंग भी वहां आ जाते हैं जो उनने कहते हैं कि यहां क्या चल रहा है तो दोनों के टेकर उनने कहते हैं कि आप दिखावा मत कीजिए हम जानते हैं कि आप इनके साथ मिले हुए हैं तो मंकी उनने कहता है कि मेरे मास्ट ने कुछ नहीं किया वो fruits मेंने तोड़े थे इसलिए अगर तुम्हें पनिश करना है तो मुझे पनिश करो तो दोनों लड़के monkey king पर अटेक कर देते हैं monkey king उनसे बस्ता जाता है क्योंकि अपने माश्टे की बेज़्यती बरदाश नहीं कर सकता था इसलिए वो उन दोनों को गुसे में कहता है कि अब मैं तुम्हारे पेड को ही नश कर दूँगा टेंग उसे शांद करने कोशिश करते हैं लेकिन वो दोनों लड़के monkey king का मजाग उड़ाने लगते हैं कि तुम एक मामुली राक्षस हो जो बुराएं के सीवा कुछ नहीं कर सकता तो monkey king को इससे बहुत गुसा आता है और वो अपनी मेजिकल इस्टिक बहार निकाल कर उस पेड़ को डिश्टोय करने के लिए चला जाता है वो उस पेड़ के पास जाकर सारे fruits को तोड़कर नीचे गिरकर गायब हो जाते हैं किया टेकर monkey king को रोगने कोशिश करते हैं लेकिन वो कुछ नहीं कर पाते हैं फिर monkey king अपनी इस्टिक का साइज बहुत बढ़ा करके उस पेड़ को पूरी तरीके से तोड़ देता है तभी जेन युवांग भी अपने शिशों के साथ वहां आ जा करते हैं कि मेरे शिशों से गलती हो गई लेकिन जेन युवांग उन्हें कहते हैं कि इनके किये की सजा जरूर मिलेगी यह कहकर मंकी गिंग और उसके दोस्तों पर अटेकर देते हैं जिससे उन चारों के बीच फाइट होना स्टार्ट हो जाती है तब यह कवच क्रेग होने लगता है और प्रिमोडियम दर्ती की गहराईों से बहां निकल आता है वो जैसे बहां निकलता है तो उसकी नजट टेंग पर पड़ती है जिससे उसे लगता है क्यों गोल्डन शिकाड़ा है इसलिए वो उसे पकड़कर अपने साथ ले जाता है वहीं मंकी किंग और जेन को नहीं तोड़ बाता जेन यूंग उसे बताते हैं कि तुमने बहुत बड़ा अपरात किया है क्योंकि यह कोई आम पेर नहीं था बलकि इसे क्यों उर्जा द्वारा बनाया गया था और इसके नीचे बहुत ही खतरनाक शेतान प्रिमोडियम केत था लेकिन तुम्हारी गल किस आपने वापस आंजाएगा औरों तुम्हारे मास्टर को निगर लेगा क्योंकि तुम्हारे मास्टरments तनी गोल रातेंगी γोनड़न की दस्वतार रहें इसलिए अगर उसने तुम्हारे मास्टर की शक्तियां हासिल कर ली तो वहुत तागतर हो जिसे कोई रोक नहीं पाएगा और उतीनों लोकों को अपने वश में कर लेगा तो मंगी किंग उन्हें कहता है कि ऐसा कोई डीमन नहीं है जिसे मैं वश में नहीं कर सकता इसलिए मैं अपने माश्टर को बचा लूँ गा तो जेन यूआंग उससे एक मुका दे देते हैं फिर मंकी किंग अपने दोस्तों के साथ वहां जाने की त्यारी करने लगता है तभी हमें दिखाया जाता है कि उस जादूई पेड़ से क्यों एनरजी निकल कर मंकी किंग के बेग में उनके साथ चली जाती है वहीं दिखाया जाता है कि प्रिमोडियम टेंग को लेकर एक माउंटे करने आने लगते हैं लेकिन जब प्रिमोडियम उन डीमन के लीडर को बताता है कि वह सबी डरकर उसके सामने गुटने टेग लेते हैं फिरो सभी को कहता है कि जब तक मैं अपने असली रूप में नहीं आ जाता तब तक तुम इस मौंग का खयाल रखना फिरो डीमन टेंग को मेरे अलावा यहां कोई राजा नहीं हो सकता और वो गुस्से में उसे वहां से दूर फेंग देता है वहीं दिखाया जाता है कि मंकी गिंग अपने साथियों के साथ आगे बढ़ रहा होता है वो एक जगए पर अराम करने के लिए रुखते हैं तब ही वहां वो क्यों एनर को उसकी बातों पर विश्वाश नहीं होता इसलिए उसे दूर फेंग देता है फिरो जमीन से उसी क्रियाचर को दोबाना बहां निकालता है और उसे पूछता है कि मुझे बताओ कि प्रिमोडियम कहां चुपा हुआ है तो क्रियाचर उसे बताता है कि हैं माउंटेन कोट क अलाका है जो सारी जगों के बारे में जानता है इसलिए उसके टेंबल से ही तुम्हें प्रिमोडियम के ठीकाने का पता चल सकता है फिरो यह भी बताता है कि तुम क्यों एनरजी की मदद से प्रिमोडियम को मार सकते हो इसलिए तुम्हें उसकी मदद लेनी चाहिए लेकिन मंकी किंग उसकी बात नहीं सुनता और उस क्रियाचर को भी दूर फेंग देता है तो सेंडी उसे बताता है कि हो सच के रहा था क्योंकि किताब में लिखा है कि बुद्धा के एक शिष्य ने अपनी सारी क्यों एनरजी का इस्तमाल करके ही प्रिमोडियम को सिल किया था तो मंकी किंग भी उसकी बात समझ आता है वहियां में दिखाया जाता है कि प्रिमोडियम भी उन्हें अपनी शक्तियों की मदद से देख रहा होता है इसलिए अपने साथियों को उन्हें मारने के लिए बेशता है तबी टेंग उसे कहते हैं कि मेरे शिशी मुझे बचाने जरूर आएंगे तो प्रीमोडियम उसे कहता है कि तुम्हारे शिशी मुझे कभी भी नहीं रोक सकते इसलिए तुम्हें सबने देखना बंद कर देना चाहिए वाईया में मंकी किंग को दिखाया जाता है जो अब क्यो एनर्जी को भी अपने साथ लेकर आगे बढ़ने लगता है जहां वो एक गाउं में खाना खाने के लिए जाते हैं लेकिन वहाँ गाउं में सबी उन डीमन को देखकर कफी डड़ जाते हैं कि तबी डार्क एनर्जी आकर उस गाउं को चारों तरफ से गेरने लग जाती है ये देखकर मंकी किंग क्यो एनर्जी को एक लालटेन के अंदर चिपा देता है क्योंकि वो समझ जाता है कि प्रिमोडियम उस क्यो एनर्जी को खत्म करना चाता है तबी वहाँ सभी डीमन उन्हें मारने के लिए आ जाते हैं लेकिन मंकी किंग अकेलाई उन पर बहुत भारी बढ़ता है वो एके करके सभी को मारने लगता है ये देखकर वो डीमन उस गाउं के लोगों को शेतान बनाने लग जाते हैं जोकि उन्हें पता होता है कि मंकी किंग निर्दोश लोगों पर अटेंग नहीं कर सकता तो मंकी किंग अपनी पावर से उन सभी इंसानों को फ्रीच कर देता है तब यूँ डीमन का लीडर उस क्यूए नर्जी वाली लालतेन को लेकर वहां से भागने लगता है यह देखकर म मंकी किंग पुरे टावर को ही दो इस्तों में काड़ देता है जिससे वो सभी डीमन उस मिनार के नीचे दव जाते हैं क्यूए नर्जी को उन मासुम लोगों के लिए बहुत बुरा लगता है जो डीमन बन गए थे इसे लोग क्यूए नर्जी नीचे आकर अपनी पावर की मदद से उन सभी इंसानों को सही कर देती है ये देखर मंकी किंग और उसके दोस हिरान रहे जाते हैं लेकिन इससे क्यूए नर्जी बहुत कमजोर हो जाती है मगर जब वो वापस से फूर्ट सखाती है तो उसकी एनर्जी वापस आ जाती है इन सबसे मंकी किंग और उसके और दोस्त उसे काफी पसंद करने लगते हैं वहीं फिरा में दिखाया जाता है कि उनसे डीमन का लीडर जब प्रीमोडियम के पास जा कर उन्हें बताता है कि मैं उसकी इनर्जी को मारने वाला था लेकिन तभी मंकी किंग ने मुझे रोक लिया तो प्रिमोडियम उसे कहता है कि तुम कुछ काम के नहीं हो यह कहते ही वो उसे खा जाता है और फिर अपने अंदर से डार्क शेडव निकाल कर उसे मंकी किंग को खत्म करने के लिए वेशता है वहाई monkey king अपने साथियों के सांत माउंटेन गोड के इलाके में पहुंच आता है लेकिन वहाँ कोई तो मंकी किंग अपने कुछ बाल तोड़कर उस रखुन का मुझ बंद कर देता है जिससे उसी कुड कर मर जाता है फिर मंकी किंग माउंटेन गोड पर अटेक करके उसे ब्योश कर देता है जिससे उसके अंदर से सभी डार्क एनर्जी बहार निकलाती है जो उस पूरे टेंब कि प्रिमोडियम कहा है तो माउंटेन किंग उन्हें अपने साथ लेकर जाता है जहां रास्ते में माउंटेन गोड उन्हें बताता है कि प्रिमोडियम सभी राक्षसों की सेना बना रहा है तो क्यों एनर्जी उसे कहती है कि तुम्हें डरने की कोई जौरत नहीं है क्योंकि कि मैं पुरी तरीके से खत्म हो जाएगी इसका मतलब यह कि उसका पुनरजरम नहीं होगा इन सबसे वह सभी काफी सेड़ो जाते हैं फिर माउंटेन किंग उन्हें मिलेनियन परवत दिखाता है जहां पुरी मोडियम चीपा हुआ था लेकिन वहने कहता है कि मैं आपके साथ नहीं चल सकता तो मंकी किंग उसे जाने देता है और साथ ही वो उसके रकुंडो को भी फिर से ठीकर देता है माउंटेन गोर्ड इससे बहुत खुश होता है और उसे कहता है कि प्रिमोडियम से जीतना बहुत मुश्किल है इसलिए मेरी बात मानो और बुद्दा से सायता मांगो लेकिन मंकी किंग उसकी बात नहीं सुनता तो वहां से चला जाता है वह यह में दिखाया जाता है कि सभी ताकोत और डीमन मिलेनियम परवत पर इखटा होते हैं क्योंकि हो सब नहीं चाते थे कि क्यों एनर्जी प्रिमोडियम से लड़ते वक्त मारी जाए इसलिए उसे वह सुलाने कोशिश करते हैं लेकिन क्यों एनर्जी को नीन नहीं आ रही थी वो मंकी किंग से कहती है कि अब तो हम दोस बन गए हैं इसलिए तुम मेरा नाम रख सक क्योंकि मेरे कोई माभाव नहीं है मैं पत्थर से पेदा हुआ था इसलिए तुम चुपचाफ सो जाओ क्योंकि मैं एक बुरा डीमन हूँ जो बुराए के सिवा कुछ नहीं कर सकता तो फुरूटी उसे कहती है कि तुम बुरे नहीं हो तुम एक अच्छे डीमन हो साथ ही उसे ये भी कहती है कि हम दोनों मिलकर प्रीमोडियम को हरा देंगे और तुमारे माश्टर को आजात कर लेंगे तो मंकी किंग उससे वादा करता है कि हम साथ में प्रीमोडियम से लड़ेंगे तो फुरूटी उससे बहुत कुछ होती है फिरो वहां एक चट्टान पर जाकर हो जाती है तो मंकी किंग उसके चारों तरफ एक कवज बना देता है ताकि उसे कोई नुकसान ना पहुंचा सके और उसे अपने साथ भी लेकर नहीं जा सकते थे क्योंकि इससे उसकी जान को खत्रा था फिरो तीनों आगे बढ़ जाते हैं वो सुबह होते होते उस परवत के क भारी पढ़ने लगते हैं क्योंकि बाजी खुद को बहुत बड़े मोश्टर में बदल लेता है और सेंडी अपनी वाटर की शक्तियों से उन पर हमला करने लगता है उन सभी के बीच बहुत ही एपिक फाइड होती है लेकिन एक जगे मंकी किंग को सभी डीमन चारों तरफ से गेर लेते हैं यह देखकर मंकी किंग अपने बालों की मदद से बहुत सारे क्लोन बना लेता है जो सभी डीमन पर भारी पढ़ने लगते हैं तभी प्रीमोडियम वहां आ जाता है और उन डीमन को खुदी मार देता है क्योंकि उसे लगता है क्यों सब कमजोरों गए हैं म मंगी किंग अपनी पूरी पावर से प्रीमोडियम पर अटेक करने लगता है। वो बाहर नहीं निकल पाती। तभी मंगी बहुत इंसर्ट हुआ उसके पास आकर गिरता है। और प्रीमोडियम उसे मारने लगता है। भागने उगेता है। फूरी उसकी एहालत देखकर रोने लग जाती है। तभी प्रीमोडियम टेंग को भी वहाँ ले आता है। और वो मंगी किंग के सामने ही टेंग की पावर को अपने अंदर खीज लेता है। जिससे टेंग के आत्मा भी निकल जाती है। इससे फूरी काफी सेड़ो जाती है। और वो अपनी पावर मंकी किंग को देने लगती है। लेकिन मंकी किंग पावर लेने से मना कर देता है। तबी प्रिमोडियम फूरी को पकड़ लेता है। और वो मंकी किंग से कहता है कि तुम डीमन के राजा बनने के बिल्कुल लायक नहीं हो। इसलिए अपनी हार माल लो। लेकिन मंकी किंग उसे कहता है कि आर मानने से अच्छा मैं मरना पसंद करूँगा। इससे प्रिमोडियम को और ज्यादा गुसा आ जाता है। और वो मंकी किंग को बहुत बुरी तरीके से मानने लगता है। ये देखकर फूरी को भी बहुत गुसा आ जाता है। और वो पावर से फ्रूटी पर अटेकर देता है जिससे फ्रूटी दूर जाकर गिरती है और उसकी सोल निकल कर मंकी किंग के अंदर चली जाती है जिससे मंकी में फिर से जाना जाती है और उसका इस्टोन हाट बहुत तेजी से दड़कने लग जाता है और अब मंकी किंग अपने प्रीके से मार देता है जिससे अब प्रीमोडियम की सारी डार्क शेडों भी गायब हो जाती है फिर दिखाया जाता है कि फुरूटी की क्यों एनरजी बाजी और सेंडी को फिसे ठीक कर देती है और अब उनके मास्टर भी वापस आ जाते हैं जो उन तीनों को आशिरवात दे और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है फिरा में इस मूवी के पोस्ट एडिट सीन को दिखाया जाता है जहां उस जादुई पेड को सही करने के लिए एक देवी प्रकट होती है जो मंगी किंग के पास मौझूद फूटी के पत्ते से उस पेड को वापस सही कर देती है और